तो जब आप वेबसाइट की ऑप्टिमाइजेशन कर रहे होंगे उन कीवर्ड्स के अगेंस्ट जो आपने रिसर्च किए थे, साथ ही आपने पैरेलल में अपनी लिंक बिल्डिंग का प्लान भी बनाना है। तो आपको याद होगा कि मैंने आपको बताया था कि आप प्रोसेस को किसी भी तरह से फॉलो कर सकते हैं। अब ये कुछ चीज़ें हैं जो स्टेप वाइज होना ज़रूरी हैं, लेकिन कुछ चीज़ें स्टेप वाइज होना ज़रूरी नहीं भी हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन एक पेज की कर रहे हैं तो आप चार पेजेस की भी कर सकते हैं। अगर चार लोग बैठ के seo कर रहे हैं तो वो हर बंदा चार चार की करके पैरेलल में काफ़ी पेजेस एडजस्ट कर सकता है। आप साथ ये भी कर सकते हैं कि जब आप एक पेज की ऑन, ऑन पेज कर रहे हैं, आप साथ ही दूसरे बंदे को लगा दें कि इसकी लिंक बिल्डिंग भी शुरू कर दो, ताकि वो उन कीवर्ड्स कीवर्ड्स को पकड़े और वो अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढे कि कहाँ पर गेस्ट ब्लॉग या कहाँ पर सोशल मीडिया वेबसाइट या कहाँ पर कोरा के ऊपर जाकर किस तरह से वो आपने जो है वो लिंक बिल्ड करने हैं। तो कुछ चीज़ें पैरेलल में साथ चल सकती हैं, लेकिन टेक्निकली मैं देखूंगा कि पहले ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन होना ज़रूरी है अगर आपने ऑफ पेज करनी है तो। ऑफ पेज करने से पहले ऑन पेज से ज़रा बरी हो जाएं, या आ, अगर आपकी वेबसाइट बड़ी है और आपको लगता है कि ये ऑन पेज तो काफ़ी टाइम लगेगा, कुछ महीने लगेंगे, इतने पेजेस हैं कि हज़ारों की तादाद में पेजेस को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए आपको कुछ महीनों का वक्त दरकार होगा। इसका मतलब ये नहीं है कि अब आप कुछ महीने वेट करेंगे और वो पहले काम ख़त्म करेंगे फिर आप ऑफ पेज करेंगे। सो याद रखें वही फार्मूला कि आपने मेन पेजेस ऑप्टिमाइज़ करने हैं। सो आपके मेन पेजेस अगर बीस, तीस, चालीस या पचास तक ही होंगे, इसके बाद बाकी चीज़ें जो हैं सिवाय अगर ई कॉमर्स की वेबसाइट है उसके अलावा एक्चुअल जो मेन वेबसाइट हैं, जो आम बिजनेस वेबसाइट्स हैं, उनमें दस, पंद्रह, बीस पेजेस ही इंपॉर्टेंट होते हैं जहाँ से पैसे जनरेट होने होते हैं। ई कॉमर्स में थोड़ा डिफरेंट केस होता है। ई कॉमर्स में हर प्रोडक्ट ही चूँकि बेचने के काबिल होती है, तो उसमें हम ये करते हैं कि हम टॉप सेलिंग प्रोडक्ट्स को पहले ऑप्टिमाइज़ करते हैं। तो ये बिज़नेस को पता होता है या बिज़नेस ऑनर को पता होता है कि उसकी कौन सी प्रोडक्ट्स हैं जो सबसे ज़्यादा बिकती हैं, वो टॉप हंड्रेड, टॉप फिफ्टी, टॉप टेन प्रोडक्ट्स निकालें, उनको पहले ऑप्टिमाइज़ करें, फिर नेक्स्ट टॉप टेन को या टॉप ट्वेंटी को करते करते आप कम अज़ कम टॉप हंड्रेड प्रोडक्ट्स कर लें और उसके बाद उनकी लिंक बिल्डिंग शुरू कर दें। तो इससे ये फ़ायदा होगा कि आपकी ऑन पेज पहले हो जाएगी। ऑन पेज होने से ये फ़ायदा होता है कि गूगल जब आता है आपकी वेबसाइट के ऊपर, वो आपको ऑन पेज का क्रेडिट देता है, आपकी रैंकिंग्स जो हैं वो आ, आपकी जो ऑप्टिमाइजेशन है वो बेहतर होती है। जब आप ऑन पेज कर लें, आप उसको साथ साथ ऑफ पेज भी शुरू करवा दें। ऑफ पेज में लिंक बिल्डिंग प्लान होता है और लिंक बिल्डिंग जैसा कि मैंने आपको बताया था कि लिंक्स लेने हैं आपने किसी भी तरह से, मैंने आपको काफ़ी टेक्निक्स भी बताई थी किस तरह से आप लिंक्स ले सकते हैं। एथिकल रहना है, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि चीटिंग में या दो नंबर जो काम है वो बिल्कुल नहीं करने, क्योंकि मसला ये है कि गूगल अगर आपको पेनल्टी पेनलाइज करेगा तो अल्टीमेटली आपकी वेबसाइट बिल्कुल बैन हो जाएगी गूगल से, और आपने एथिकल रहकर अपनी लिंक बिल्डिंग करनी है। तो लिंक बिल्डिंग में क्या हो सकता है, मेनली फॉर एग्जांपल आप गेस्ट blogging कर सकते हैं, आप कोरा पे कोई अगर आपके प्रोडक्ट से प्रोडक्ट के रिलेटेड आपसे कोई सवाल कर रहा है या किसी से भी कोई सवाल कर रहा है, आप उस पर जवाब देकर एक अच्छी उसको वैल्यू ऐड करके अपना लिंक वहाँ पे छोड़ सकते हैं।
आप किसी फ्रेंड से या फैमिली से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वो आपके बारे में रिव्यू लिखें। आप जो है पीआर कैंपेन्स कर सकते हैं, आप जो है फॉरम्स में डिस्कशन कर सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं ब्लॉग्स के ऊपर जाके या डिफरेंट जगहों पे जाके। तो लिंक बिल्डिंग जिस तरह से भी आप कर सकें, जैसे जैसे आप लिंक्स ले सकें आप लें। एक शर्त है कि आपने एथिकल रहना है। एथिकल लिंक्स होंगे तो गूगल आपको लॉन्ग टर्म बेनिफिट देगा, अनएथिकल होंगे आज बच जाएंगे कल बच जाएंगे, परसों गूगल आपको फिर भी पकड़ ही लेगा। वो मशीन लर्निंग एल्गोरिदम यूज़ करता है और ज़्यादातर ज़्यादातर लोग जो हैं ज़्यादा देर तक उससे बचे नहीं रहते हैं। तो जिस दिन उसके एल्गोरिदम ने पकड़ लिया आपको, उस दिन आपके साथ मसला हो सकता है। और स्पेशली अगर आप अपनी वेबसाइट कर रहे हैं तो लोग केयरलेस होते हैं अपनी वेबसाइट को लेके, क्योंकि अगर डाउन होगी तो किसी को जवाब नहीं देना, खुद का खुद की गलती है, खुद हम बर्दाश्त कर लेते हैं। लेकिन अगर स्पेसिफिकली आपको कोई क्लाइंट पैसे दे रहा है और अगर आपने Freelancing प्लेटफॉर्म से वो project पकड़ा हुआ है और आपने अगर ऐसा काम कर दिया जिसकी वजह से उसकी वेबसाइट बैन हो गई है, वो ना सिर्फ आपको रिव्यू गंदा करेगा, आपकी प्रोफाइल गंदी करेगा, बल्कि आपके हाथ से वो पैसे जो आ रहे हैं वो भी चले जाएंगे और आपकी प्रोफाइल गंदी होने से बाकी जो काम आपको नया मिलना था वो भी ख़राब हो जाएगा। तो आपने वो कीवर्ड रिसर्च करनी है, उसके बाद आपने वो आ, अपनी ऑप्टिमाइजेशन करनी है, पेजेस को कीवर्ड असाइन करने हैं, और उसके बाद आपने उन्हीं कीवर्ड्स के ऊपर लिंक बनाना है। तो स्टेप्स वाइज अगर आप देखें तो ये स्टेप एक इम्पॉर्टेंट स्टेप है और ये कंटिन्यूस स्टेप है। तो एक और चीज़ भी ध्यान में रखनी है कि सारे स्टेप्स ज़रूरी नहीं कि जो स्टार्ट होगा वो ख़त्म भी हो जाएगा या एक, एक स्टेप ख़त्म होगा दूसरा स्टेप स्टार्ट होगा, पैरेलल में चीज़ें चलती रहेंगी। लेकिन लॉजिकली मेरे ख्याल में ये स्टेप जो है तभी सेंस बनेगी जब आप ऑन पेज कर लेंगे, फिर ही आप लिंक बिल्डिंग के ऊपर आएंगे।